Question number 68, देखिए यहाँ जो भी चीज़ लिख रखा है इसको आपको हम शॉर्ट में समझाते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि स्केल क्या होता है। जैसे मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे एक हम बोट ले लेते हैं और इस ऑब्जेक्ट का आप एक इमेज बना दिए, तो इसका इमेज बनाइएगा तो इसी की तरह इमेज बनाइएगा ना, भले ही उसका इमेज आप छोटा बना दीजिए या बड़ा बना दीजिए, लेकिन बनाइएगा तो ऐसे ही। तो देखिए इसका एक इमेज बना दिए इस तरीके से, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसके इमेज का जो साइज़ है वो डिफरेंट है, लेकिन इसका शेप तो सेम है, शेप तो इसी के जैसा, भले ही इसका साइज डिफरेंट है। तो इसी को बोला जाता है स्केल, या फिर इसको भी बोला जाता है मॉडल स्केल। तो याद रखिएगा स्केल क्या होता है, तो किसी ऑब्जेक्ट का आप इमेज बनाते हैं तो उसी इमेज को बोला जाता है मॉडल स्केल या फिर स्केल। और उस ऑब्जेक्ट का जो इमेज आप बनाइएगा तो उसका जो शेप होगा वो सेम होगा, लेकिन साइज डिफरेंट हो सकता है। मतलब ये बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, इसके इक्वल भी हो सकता है, बट इसका शेप सेम होगा। अब इसके बाद समझिए स्केल फैक्टर। तो स्केल फैक्टर क्या होता है, तो स्केल फैक्टर इक्वल टू होता है dimension of image upon dimension of object. तो इसको हमेशा याद रखिएगा कि स्केल फैक्टर इक्वल टू होता है dimension of image upon dimension of object. Dimension का मतलब हुआ लेंथ और ब्रेथ, तो ऊपर में रहेगा इमेज का लेंथ या ब्रेथ और नीचे में रहेगा ऑब्जेक्ट का लेंथ या ब्रेथ। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 1 करा a model of a boat is made on the scale of one ratio four. करा कि एक बोट का मॉडल बनाया है और उसका स्केल रेशियो दे रखा है वन रेशियो फोर। जैसे यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ये एक बोट है और इसका एक मॉडल बनाया गया है, तो इसका मॉडल इस तरीके से रहेगा बोट के ही जैसा, भले ही वो मॉडल बड़ा हो इससे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ये बोट के जैसा ही रहेगा। तो ये, ये हो गया मॉडल, ये हो गया बोट। और इसका जो स्केल रेशियो दे रखा वो दे रखा वन रेशियो फोर। इसके बाद देखिए यहाँ पे इसको नोट कर लीजिए, वन रेशियो फोर दे रखा है। इसके बाद बोल रहा है the model is 120 centimetre long. ये जो मॉडल है वो 120 सेंटीमीटर लॉन्ग है। तो ये देखिए मॉडल यही है, तो इसका लेंथ दे रखा है 120 सेंटीमीटर। इसके बाद the full size of the boat has a width of 60 centimetre. इस बोट का विड्थ दे रखा है 60 सेंटीमीटर। ये बोट का विड्थ, ये वाला पोर्शन हो जाएगा विड्थ, ये दे रखा है 60 सेंटीमीटर।
तो यहाँ बोल रहा है what is the width of the scale factor. तो स्केल फैक्टर का विदित क्या होगा? स्केल फैक्टर का मतलब हुआ इस मॉडल के बारे में बोल रहा, तो इसका विदित ये वाला हो जाएगा। मान लीजिए इसका विदित है डब्लू, तो यहाँ से इसका विदित मतलब डब्लू का लेंथ बताइए। तो यहाँ पे पहले बताइए स्केल फैक्टर इक्वल टू क्या बताए थे? तो स्केल फैक्टर इक्वल टू बताए थे dimension of image upon dimension of object. ऊपर में रहेगा इमेज का डायमेंशन और नीचे में रहेगा ऑब्जेक्ट का डायमेंशन। और डायमेंशन का मतलब लेंथ या ब्रेथ, जो भी आपको निकालना रहेगा उसके अनुसार यहाँ पे डायमेंशन लीजिएगा। अगर लेंथ रहेगा तो निकालना तो लेंथ लीजिएगा, ब्रेथ रहेगा तो ब्रेथ लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए स्केल फैक्टर दे रखा वन रेशियो फोर, तो यहाँ पे पुट करिए स्केल फैक्टर के जगह पे वन रेशियो फोर को आप वन बाई फोर भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा वन बाई फोर। और यहाँ पे है डायमेंशन ऑफ ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे ये डायमेंशन ऑफ इमेज, और यहाँ पे देखिए इमेज में आपको विदित निकालना था ना, तो यहाँ पे डायमेंशन की जगह आप लीजिएगा विदित, तो यहाँ पे हो जाएगा डब्लू। और यहाँ पे डायमेंशन ऑफ ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट के डायमेंशन में भी आपको विदित ही लेना है। जब एक तरफ विदित लीजिएगा तो दूसरी तरफ भी विदित ही लेना है, मतलब दोनों तरफ सेम डायमेंशन लेना है। लेंथ तो लेंथ, अब विदित तो विदित। तो ऊपर में विदित लिए हैं तो नीचे में भी ऑब्जेक्ट का विदित ले लीजिए, तो ये दे रखा है सिक्सटी, तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी। यहाँ पे फोर से काटिए सिक्सटी को फिफ्टीन बार में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो जाएगा W equal to fifteen centimetre. यानी जो मॉडल का जो विदित आएगा ये आ जाएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा option C. Question number second, what will affect the similarity of any two polygons. करा कि किसी भी दो पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को क्या इफेक्ट करेगा। क्या इफेक्ट करने का मतलब हुआ, देखिए यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है और कौन सा ऑप्शन पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को इफेक्ट करेगा ये आपसे पूछ रहा है। तो सबसे पहले आप बताइए कि पॉलीगॉन, दो पॉलीगॉन सिमिलर कब होता है? जब उसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होगा और कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो प्रोपोर्शनल होगा, तभी ये दो पॉलीगॉन सिमिलर होगा। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए में करा दे आर फ्लिप्ड हॉरिजॉन्टली, दोनों पॉलीगॉन को हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया जाता है। तो जब हॉरिजॉन्टली फ्लिप करिएगा तो जैसे मान लीजिए एक पॉलीगॉन है ए बी सी, और इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप करिएगा तो ये इस तरीके का बन जाएगा। ये जो ये वाला जो पॉइंट है वो आ जाता है यहाँ पे, तो यहाँ पे ए आ जाएगा, और ये वाला पॉइंट आ जाता है यहाँ पे, तो यहाँ पे सी आ जाएगा, और ये वाला पॉइंट आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे बी आ जाएगा। तो देखिए जब इस पॉलीगॉन को हॉरिजॉन्टली फ्लिप किए तो इस तरीके से बन गया, और इसके एंगल में तो कोई चेंज आएगा नहीं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एंगल है, जैसे मान लेते हैं थर्टी है, और यहाँ पे मान लेते हैं फिफ्टी है, तो ये वाला एंगल हो जाएगा हंड्रेड।
और यहाँ पे मान लीजिए ये साइड है फाइव, ये है थ्री और ये मान लीजिए टू है। तो यहाँ पे देखिए जो ए बी है वो इधर आ गया तो ये भी तो फाइव ही रहेगा ना। ए सी ये वाला हो गया ए सी तो ये भी थ्री रहेगा, और बी सी ये वाला हो गया बी सी तो ये भी टू ही रहेगा, और एंगल भी तो वही रहेगा, ये थर्टी ही रहेगा, और ये वाला एंगल बी यहाँ पे आ गया तो ये फिफ्टी रहेगा, और एंगल सी यहाँ पे आ गया तो ये भी हंड्रेड रहेगा। तो अब यहाँ पे देखिए जब दोनों पॉलीगॉन को हॉरिजॉन्टली फ्लिप, इस पॉलीगॉन को जब हॉरिजॉन्टली फ्लिप किए तो ये इस तरीके का पॉलीगॉन बन गया। और यहाँ पे आप देख रहे हैं दोनों पॉलीगॉन में कि यहाँ पे दोनों पॉलीगॉन सिमिलर आपको दिख रहा होगा, क्योंकि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इसका क्या है, इक्वल है। भले ही एक एंगल यहाँ पे है, ये वाला सी था जो यहाँ पे आ गया और फिफ्टी वहाँ पे चला गया, लेकिन कॉरस्पॉन्डिंग एंगल तो इक्वल ही है। और कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो देखिएगा तो वो भी प्रोपोर्शनल होगा। जैसे यहाँ पे देखिए ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग ये वाला हो जाएगा ए बी, और इसका रेशियो निकालेगा तो फाइव बाई फाइव वन हो जाएगा। अब बी सी, बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग ये वाला है बी सी, और ये है टू और ये भी है टू, तो टू बाई टू ये भी रेशियो वन हो जाएगा। और ए सी ये वाला देखिए, और यहाँ पे ए सी ये, ये दोनों आपस में कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा, और इसका भी रेशियो निकालेगा तो three by three that means one होगा। तो यहाँ पे तो दोनों पॉलीगॉन सिमिलर हो ही जाएगा। तो ऑप्शन ए इस पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को कोई भी इफेक्ट नहीं करेगा, तो ये ऑप्शन ए रॉन्ग हो जाएगा। इसके बाद देखिए ऑप्शन बी करा they are dilated by a scale factor, कहता उसको स्केल फैक्टर से डायलेट किया जाता है। डायलेट का मतलब होता है उसको और बड़ा कर दिया जाता है। तो मान लीजिए एक पॉलीगॉन है ए बी सी, और ये मान लेते हैं ये एंगल है थर्टी, ये ले लीजिए फिफ्टी, तो ये हो जाएगा हंड्रेड, और इसके साइड ले लीजिए ये है टू, ये है थ्री और ये है फाइव। और बोला कि इस पॉलीगॉन को डायलेट कर दिया जाता है बाई स्केल फैक्टर। डायलेट का मतलब इसको बड़ा कर दिया जाता है, और स्केल फैक्टर का मतलब हुआ कि इसको मतलब सेम मतलब समान रूप से बड़ा करना। समान रूप से बड़े करने का मतलब हुआ कि या तो सारे साइड को दो गुना कर दीजिए, या सारे साइड को तीन गुना, या फिर चार गुना, इस तरीके से। जैसे मान लीजिए कि इस पॉलीगॉन के सारे साइड को दो गुना कर दिया जाता है, तो जब दो गुना कर दिया जाएगा तो यहाँ पे इस तरीके से ये बन जाएगा ए बी सी। जब दो गुना करिएगा तो ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा सिक्स और ये फाइव का हो जाएगा टेन। लेकिन एंगल तो वही रहेगा ना, एंगल तो सेम रहेगा, एंगल थोड़े दो गुना हो जाएगा, ये भी तो वही रहेगा। अब यहाँ पे देखिए क्या दोनों पॉलीगॉन सिमिलर है, यहाँ आप देख रहे हैं कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है, और कॉरस्पॉन्डिंग साइड का अगर रेशियो निकालेगा तो वो भी सेम आएगा। जैसे देखिए यहाँ पे ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग ए बी और इसका रेशियो निकाले टू बाई फोर तो आ जाएगा वन बाई टू। यहाँ पे बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग बी सी और इसका रेशियो निकाले थ्री बाई सिक्स तो ये भी आ जाएगा वन बाई टू। इसके बाद है ए सी और इसका कॉरस्पॉन्डिंग ए सी और इसका रेशियो निकालेगा तो फाइव बाई टेन तो ये भी आ जाएगा वन बाई टू। तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड का भी रेशियो सेम आ रहा है, यानी ये दोनों भी पॉलीगॉन सिमिलर है, तो ये भी पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को कोई इफेक्ट नहीं करेगा। इसके बाद देखिए option C, they are translated down.
ये दोनों को जब ट्रांसलेटेड डाउन किया जाता है, देखिए इसमें क्या होता है कि जैसे ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, तो इसमें एक पॉलीगोन ऊपर हो जाता है, एक पॉलीगोन नीचे हो जाता है। जैसे मान लीजिए नीचे वाला पॉलीगोन है ए बी सी, यहाँ पे है सी, तो ए यहाँ पे आ जाएगा तो ये हो गया ए, बी यहाँ पे आ जाएगा यहाँ पे तो ये हो जाएगा बी, और सी यहाँ पे आ जाएगा तो ये हो जाएगा सी। और यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि इस मतलब दोनों पॉलीगोन का साइड सेम है और एंगल भी सेम है, तो यहाँ भी दोनों पॉलीगोन सिमिलर हो जाएगा, तो यहाँ भी ये जो है इसके सिमिलरिटी को कोई इफेक्ट नहीं करेगा। ऑप्शन डी देखिए, यहाँ पे कह रहा they are not the mirror image of one another, कह रहा कि वो एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं है, वो एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं है। जैसे समझिए कि मिरर इमेज होता है क्या, जैसे मान लीजिए ये एक मिरर है और इस साइड एक पॉलीगोन है ए बी सी, इसका साइड ले लीजिए ये है टू थ्री फोर, और यहाँ पे एंगल ले लीजिए, ये मान लीजिए है थर्टी डिग्री, ये है फिफ्टी और ये है हंड्रेड। तो इसका जब मिरर इमेज बनेगा तो मिरर इमेज में क्या होता है कि जितना बड़ा ये ऑब्जेक्ट है उतना बड़ा ही उसका इमेज बनेगा, और सिर्फ इसमें क्या होता है ना कि जो लेफ्ट वाला है वो राइट में चला जाता है और जो राइट में है वो लेफ्ट में चला जाता है। तो यहाँ पे ये इस तरीके से बन जाएगा, ये तो यहीं रहेगा, और यहाँ पे देखिए ये जो सी है वो राइट में है तो ये चला आएगा लेफ्ट में, और ये बी है लेफ्ट में तो ये चला जाएगा राइट में, तो बी यहाँ पे आ जाएगा। बस मिरर इमेज में इतना ही चेंज होगा कि जो राइट में रहेगा वो लेफ्ट में चला जाएगा और जो लेफ्ट में रहेगा वो राइट में चला जाएगा, और बाकी सारा सेम रहेगा। एंगल ए थर्टी है तो ये भी थर्टी हो जाएगा, एंगल बी फिफ्टी है तो ये भी फिफ्टी हो जाएगा, और एंगल सी हंड्रेड है तो ये हंड्रेड हो जाएगा। ए बी टू है तो ये टू हो जाएगा, और बी सी थ्री है तो ये थ्री हो गया, और ए सी फोर है तो ये भी फोर हो गया। तो इस तरीके से मिरर इमेज होता है। लेकिन यहाँ पे बोला था कि ये दोनों पॉलीगॉन एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं है। नहीं है का मतलब क्या हुआ कि दोनों का साइज है जो डिफरेंट डिफरेंट होगा, तभी तो मिरर इमेज नहीं है। जब मिरर इमेज रहेगा तो देखिए दोनों का एंगल सेम और दोनों का साइड भी सेम, लेकिन बोला मिरर इमेज नहीं है तो यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से होगा। एक पॉलीगॉन है ए बी सी और दूसरा पॉलीगॉन इस तरीके से रहेगा ए बी सी, लेकिन इसका साइज सेम नहीं रहेगा। जैसे ये टू थ्री फोर है तो इसका रहेगा फाइव एट नाइन, इस तरीके से कुछ रहेगा। अब यहाँ पे देखिए क्या इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम यहाँ पे आएगा? नहीं आएगा। यहाँ पे टू बाई फाइव आ जाएगा तो इसका थ्री बाई एट आ जाएगा, जो कि इक्वल नहीं है। तो यहाँ पे ये दोनों पॉलीगॉन सिमिलर नहीं होगा, तो यही इस पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को इफेक्ट करेगा। जब एक दूसरे को मिरर इमेज नहीं होगा तो ये दोनों पॉलीगॉन सिमिलर नहीं होगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा ट्रू। क्योंकि यहाँ पे बोला था कि कौन सा इसके पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को इफेक्ट करेगा, तो यही वाला तो इसके इफेक्ट कर रहा है सिमिलरिटी को, क्योंकि यहाँ पे पॉलीगॉन सिमिलर नहीं हुआ। बाकी आप तीन ऑप्शन देखे थे, तीनों में पॉलीगॉन सिमिलर हो गया था और इसमें नहीं हुआ, तो यही ऑप्शन है जो पॉलीगॉन के सिमिलरिटी को इफेक्ट करेगा।
Question number three, if two similar triangles have a scale factor A ratio B, करा दो सिमिलर ट्रायंगल है और उसके स्केल फैक्टर दे रखा है ए रेशियो बी, तो बोला which statement regarding two triangles is true. तो कौन सा स्टेटमेंट है जो दोनों ट्रायंगल के रिगार्डिंग सही है। तो यहाँ पे देखिए दो सिमिलर ट्रायंगल दे रखा है, तो सबसे पहले दो सिमिलर ट्रायंगल बनाइए। मान लेते हैं एक ट्रायंगल है ए बी सी और एक ट्रायंगल ले लीजिए डी ई एफ, और यहाँ पे दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो ये सिमिलर हो गया। और जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग जो साइड होगा वो इक्वल हो जाएगा, ये कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा डी ई, बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग होगा ई एफ और ए सी का कॉरस्पॉन्डिंग होगा डी एफ। और इसके स्केल फैक्टर दे रखा है A ratio B. A ratio B का मतलब हुआ कि इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड का जो रेशियो होगा वो होगा ए रेशियो बी। तो जैसे यहाँ पे देखिए अगर आप ए बी लेते हैं तो ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग साइड डी ई हो जाएगा और इसका रेशियो हो जाएगा A B upon D E, और इसका स्केल फैक्टर था A ratio B, that means A upon B. A ratio B को आप लिख सकते हैं ना ए अपॉन बी। अगर इसके बाद अगर आप बी सी लेते हैं कॉरस्पॉन्डिंग साइड तो बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग साइड होगा ई एफ और इसका रेशियो हो जाएगा B C upon E F, और इसका भी स्केल फैक्टर हो जाएगा ए अपॉन बी। इसके बाद अगर आप ए सी लेते हैं तो ए सी का कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा डी एफ और इसका रेशियो होगा A C upon D F और इसका भी स्केल फैक्टर हो जाएगा ए अपॉन बी, यानी सारे साइड का स्केल फैक्टर होगा ए अपॉन बी। इसके बाद देखिए ऑप्शन ए में बोला था the ratio of their perimeter is three A ratio B, करा कि दोनों ट्रायंगल के जो पेरीमीटर का रेशियो होगा वो होगा थ्री ए रेशियो बी। तो यहाँ पे एक चीज़ बताइए, जैसे यहाँ पे दो ट्रायंगल सिमिलर दे रखा था, triangle A B C similar है ट्रायंगल डी ई एफ का, तो जब दो ट्रायंगल सिमिलर होता है तो इसके पेरीमीटर का रेशियो क्या होता है, यहाँ पे देखिए इसके पेरीमीटर का रेशियो, तो यहाँ पे हो जाएगा perimeter of triangle A B C upon perimeter of triangle D F, और इसका जो रेशियो होता है वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के इक्वल होता है। तो यहाँ पे आप कोई भी कॉरस्पॉन्डिंग साइड ले सकते हैं, ठीक है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो का इक्वल होता है। तो जैसे यदि आप ए बी कॉरस्पॉन्डिंग साइड, ये ए बी साइड लीजिएगा तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग डी ई लेना होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा A B upon D E के इक्वल। अगर आप बी सी लेते हैं तो बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग ई एफ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा B C upon E F का इक्वल। और अगर आप ए सी लेते हैं तो ए सी का कॉरस्पॉन्डिंग डी एफ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A C upon D F का इक्वल। जैसे दो ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या होता है, कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होता है, और पेरीमीटर का दो ट्रायंगल के पेरीमीटर का जो रेशियो होता है वो कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के सिर्फ इक्वल होता है, यहाँ पे स्क्वायर नहीं होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे हो जाएगा perimeter of A B C upon perimeter of D E F. यहाँ पे आप कोई भी एक साइड ले लीजिए, जैसे ये वाला लेते हैं A B upon D E, और यहाँ पे देखिए A B upon D E का वैल्यू कितना है, ए अपॉन बी, तो यहाँ पे आ जाएगा ए अपॉन बी, यानी पेरीमीटर दोनों ट्रायंगल के पेरीमीटर का जो रेशियो होगा वो हो जाएगा A upon B, that means A ratio B. और यहाँ पे देखिए ऑप्शन में बोला था कि इसके पेरीमीटर का ratio three A ratio B होगा, तो ये तो गलत हो गया, ए रेशियो बी आएगा ना, तो ये ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। इसके बाद देखिए option B, their altitude have a ratio A ratio B, करा कि दोनों ट्रायंगल के जो अल्टीट्यूड का रेशियो होगा वो ए रेशियो बी होगा। तो यहाँ पे देखिए दो ट्रायंगल दे रखा था, दोनों सिमिलर दे रखा था, इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड का जो रेशियो था वो था A upon B, that means A ratio B. तो यहाँ पे देखिए अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होता है तो जैसे पहले यहाँ पे अल्टीट्यूड ड्रा कर लीजिए, जैसे इस ट्रायंगल का अल्टीट्यूड ले लीजिए ए एम और इस ट्रायंगल का अल्टीट्यूड ले लीजिए डी एन। अब देखिए जब दो ट्रायंगल सिमिलर होता है तो इसके एरिया का रेशियो क्या होता है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होता है और साथ ही साथ इसके अल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होता है। तो यहाँ से निकालिए इसके एरिया का ratio, area of A B C upon area of D E F, तो ये हो जाएगा कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल। तो कोई भी कॉरस्पॉन्डिंग साइड आप ले लीजिए, जैसे हम ए बी लेते हैं तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग डी ई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A B upon D E का होल स्क्वायर। इसको मान लीजिए इक्वेशन वन। और इसके अल्टीट्यूड का रेशियो निकालिए, मतलब इसके एरिया का जो रेशियो होता है अल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होता है, तो उसको भी नोट करिए। तो यहाँ पे हो जाएगा area of A B C upon area of D E F. तो ये दोनों ट्रायंगल के जो एरिया का रेशियो होगा इसके अल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होगा, तो ए एम और यहाँ पे डी एन, तो ये हो जाएगा A M upon D N के होल स्क्वायर। ये चीज़ तो आप पहले ही पढ़ चुके हैं कि अगर दो ट्रायंगल सिमिलर है तो इसके एरिया का रेशियो कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होगा और साथ ही साथ अल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होता है। इसको मान लीजिए इक्वेशन सेकंड। अब इक्वेशन वन और टू से चलिए, दोनों का एल एच एस इक्वल है तो आर एच एस भी इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे आर एच एस को इक्वल करिए, तो ये हो गया A B upon D E का होल स्क्वायर और उधर हो जाएगा A M upon D N का होल स्क्वायर। यहाँ पे देखिए स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा और ए बी अपॉन डी इसका वैल्यू कितना है, ए अपॉन बी है, तो A B upon D E की जगह पुट करिए ए अपॉन बी और यहाँ पे तो वही चीज़ रहेगा A M upon D N. तो यहाँ पे देखिए ए एम और डी एन क्या है, अल्टीट्यूड ही है ना, तो इसके अल्टीट्यूड का रेशियो क्या आ गया, A upon B, that means A ratio B. और क्वेश्चन में भी बोला था कि क्या इसके अल्टीट्यूड का रेशियो होगा वो ए रेशियो बी होगा, तो ये बिल्कुल ट्रू है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। ऑप्शन सी को भी चेक कर लीजिए, करा their median have a ratio A upon two ratio B, करा इसके मीडियन का जो रेशियो होगा वो होगा A upon two ratio B. तो देखिए यहाँ पे दो ट्रायंगल था, दोनों सिमिलर था, तो मान लीजिए इस ट्रायंगल का मीडियन है ए एम और इस ट्रायंगल का मीडियन है डी एन।
मीडियन जो होता है वो साइड बाइसेक्टर का काम करता है, जिस साइड पे मीडियन रहेगा वो मीडियन उस साइड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा। यहाँ पे बी एम और सी एम आपस में इक्वल हो जाएगा, यहाँ पे ई एन और एफ एन आपस में इक्वल हो जाएगा। बट इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, बस ध्यान रखिए कि ए एम मीडियन है और डी एन इस ट्रायंगल का मीडियन है। तो यहाँ पे देखिए जब दो ट्रायंगल सिमिलर है तो इसके एरिया का रेशियो क्या होता है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होता है। तो यहाँ पे आप कोई भी कॉरस्पॉन्डिंग साइड लीजिए, जैसे ए बी ले लेते हैं तो यहाँ पे ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग डी हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा ए बी अपॉन डी का होल स्क्वायर, इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल हो गया। इसको मान लीजिए इक्वेशन वन। साथ ही साथ अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हो तो इसके एरिया का रेशियो इसके मीडियन के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होता है। तो यहाँ पे इसके एरिया का रेशियो इसके मीडियन, तो एक का मीडियन है ए एम और एक का मीडियन है डी एन, तो इसके मीडियन के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होगा। जैसे अल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होता है उसी प्रकार से मीडियन के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होता है। अब यहाँ पे एक को इक्वेशन वन और एक को इक्वेशन टू और मान लीजिए, और दोनों का एल एच एस देखिए आपस में इक्वल है तो आर एच एस भी आपस में इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से चलिए फ्रॉम वन एंड टू, तो दोनों के आर एच एस को इक्वल कर लीजिए, तो ये हो जाएगा A B upon D E का होल स्क्वायर, इस साइड हो जाएगा A M upon D N का होल स्क्वायर। यहाँ पे स्क्वायर से स्क्वायर कटेगा और ए बी अपॉन डी, देखिए इसका वैल्यू क्या था, ए अपॉन बी था, तो यहाँ पे पुट करिए A upon B equal to हो जाएगा A M upon D N, यानी उसके मीडियन का जो रेशियो आएगा वो भी आएगा ए रेशियो बी, जबकि यहाँ पे वो रखा था A upon two ratio B, तो ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी को भी चेक कर लीजिए, यहाँ पे कह रहा है their angle bisector have a ratio A square ratio B square, करा कि दोनों ट्रायंगल का जो एंगल बाइसेक्टर का रेशियो होगा वो A square ratio B square होगा। तो यहाँ पे देखिए दो ट्रायंगल था और दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर था। ए बी सी का एंगल बाइसेक्टर मान लीजिए ए एम है और डी ई एफ का एंगल बाइसेक्टर डी एन है। एंगल बाइसेक्टर एंगल को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा, यहाँ भी ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा। बट इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, बस आप ध्यान रखिएगा कि ए एम जो इस ट्रायंगल का एंगल बाइसेक्टर है और डी एन इस ट्रायंगल का एंगल बाइसेक्टर है। अब देखिए जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो इसके एरिया का रेशियो क्या होता है, कॉरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होगा। तो यहाँ पे आप कोई भी कॉरस्पॉन्डिंग साइड ले लीजिए, जैसे यहाँ पे हम बी सी ले लेते हैं तो बी सी लीजिएगा तो बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग ई एफ लेना होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा B C upon E F का होल स्क्वायर, इसको मान लीजिए इक्वेशन वन। और साथ ही साथ दो ट्रायंगल सिमिलर होगा तो इसके जो एरिया का रेशियो होगा वो इसके एंगल बाइसेक्टर के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होगा। जैसे अल्टीट्यूड के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होता है, मीडियन के रेशियो के स्क्वायर का इक्वल होता है, उसी तरीके से इसके एंगल बाइसेक्टर के रेशियो के स्क्वायर का भी इक्वल होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा एक एंगल बाइसेक्टर है ए एम और एक है डी एन, तो इसके रेशियो के स्क्वायर का इक्वल हो जाएगा। यहाँ पे इसको मान लीजिए इक्वेशन सेकंड। अब इक्वेशन वन और टू को देखिए, दोनों का एल एच एस इक्वल है तो आर एच एस भी इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए फ्रॉम वन एंड टू, तो यहाँ पे आर एच एस को इक्वल करिए तो ये हो जाएगा B C upon E F का होल स्क्वायर और उस साइड हो जाएगा A M upon D N का होल स्क्वायर। यहाँ पे देखिए स्क्वायर से स्क्वायर कटेगा और B C upon E F, यहाँ पे देखिए B C upon E F का वैल्यू कितना ए अपॉन बी है, तो यहाँ पे पुट करिए ए अपॉन बी और यहाँ पे तो हो जाएगा A M upon D N. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एंगल बाइसेक्टर का जो रेशियो है वो आ रहा है ए रेशियो बी, और जबकि क्वेश्चन में बोला था कि A square ratio B square होगा, तो ये नहीं होगा, ये भी गलत हो जाएगा। Question number four, the shadow of a stick five metre long is two metre. करा एक स्टिक है जिसका लेंथ दे रखा है फाइव मीटर और इसके साइडों का लेंथ दे रखा है टू मीटर। जैसे यहाँ पे देखिए मान लेते हैं ये एक स्टिक है ए बी और इसका साइडो बढ़ रहा है बी सी, तो यहाँ पे स्टिक का लेंथ दे रखा है फाइव मीटर और इसके साइडों का लेंथ दे रखा है टू मीटर। इसके बाद देखिए करा एट द सेम टाइम, उसी time the shadow of a tree is इतना metre, the shadow of a tree इतना मीटर हाई इज, करा ट्री का शैडो क्या होगा, ट्री का हाइट दे रखा है इतना मीटर। तो देखिए इसी टाइम एक ट्री का भी शैडो बन रहा था, मान लीजिए ये एक ट्री है डी ई और इसका शैडो इस तरफ मान लेते हैं ये बन रहा है और ट्री का हाइट दे रखा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव मीटर और यहाँ पे ले लीजिए एफ, तो इसका शैडो हो जाएगा ई एफ और यही आपको निकालना है। और इधर कहीं पे सन होगा इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो ट्रायंगल आपको दिख रहा है, एक ए बी सी और एक डी ई एफ, तो दोनों ट्रायंगल को आप सिमिलर कर लीजिए। तो देखिए ये स्टिक है तो ये भी वर्टिकली खड़ा रहेगा सीधा 90 डिग्री पे, और ये पेड़ है तो पेड़ भी सीधा खड़ा होता है तो ये भी 90 डिग्री पे। इसके बाद देखिए साइडो इस तरफ बन रहा है तो यहाँ से जैसे सन से यहाँ पे रे निकल रहा होगा इस तरीके से, तो ये दोनों एंगल भी आपस में इक्वल हो जाएगा बाई एंगुलर एलिवेशन से। जैसे देखिए सन से जितना भी रे निकलता है सारा है जो सेम एंगल से निकलता है। जैसे अगर इस तरीके से सन बनाइएगा ऊपर में और इससे जो रे निकलता है वो सारा जो रे निकलता है वो सेम एंगल से निकलता है। तो जैसे मान लीजिए कोई रे इसके ऊपर आया और उसी टाइम एक रे इसके ऊपर आया तभी ना साइडो बनेगा। तो हम बोल रहे हैं कि जितना भी रे निकलता है वो सेम एंगल से निकलता है, तो इस रे का जितना एंगल होगा ये इस रे का भी उतना ही एंगल होगा, जिस वजह से ये दोनों एंगल आपस में इक्वल हो जाता है। तो यहाँ पे दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा, एक 90 90 और एक ये वाला एंगल, तो ए ए सिमिलरिटी से दोनों सिमिलर होगा ना। तो जब दोनों सिमिलर हो जाएगा तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग साइड ये वाला हो जाएगा डी ई और बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग ई एफ। तो यहाँ से ले लीजिए ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग डी ई, तो इसका रेशियो हो जाएगा A B upon D E और बी सी का कॉरस्पॉन्डिंग ई एफ, तो इसका रेशियो हो जाएगा B C upon E F. और कॉरस्पॉन्डिंग साइड का जो रेशियो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनल का मतलब इक्वल होता है आपस में। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, ए बी का वैल्यू है फाइव और डी ई का वैल्यू है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, इसके बाद बी सी का वैल्यू है टू और ई एफ तो आपको निकालना है, तो यहाँ पे आ जाएगा ई एफ। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो यहाँ पे हो जाएगा five E F equal to, इसमें दो से मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा 25। तो यहाँ से ई एफ इक्वल टू हो जाएगा 25 अपॉन फाइव, ये काटिए 5 बार में, तो यहाँ से ई एफ का लेंथ आ गया 5 मीटर, यानी इसके साइडों का लेंथ आ जाएगा 5 metre. Question number 5, below you see a student's mathematical model of a farm house roof with measurement. करा के नीचे आप देख रहे हैं कि एक स्टूडेंट का मैथमेटिकल मॉडल है फार्म हाउस रूफ का, जो कि मेजरमेंट के साथ है। यहाँ पे देखिए ये है फार्म हाउस रूफ और इसका मॉडल यहाँ पे इस तरीके से दे रखा है और इसका मेजरमेंट के साथ यहाँ पे मेजरमेंट भी दे रखा है। इसके बाद पढ़िए, करा द आइटिक फ्लोर। आइटिक आता समझ में, आइटिक बोला जाता है छज्जा को। जैसे खिड़की उड़की में देखते हैं कि आगे बाहर की ओर निकाल दिया जाता है ऊपर में ताकि पानी उनी अंदर ना आए, तो उसी को बोलते हैं इंग्लिश में आइटिक और हिंदी में बोला जाता है छज्जा। जैसे आप घर उर में भी देखोगे रूम में सामान रखने के लिए रूम में छज्जा बना दिया जाता है तो उसको ही बोलिएगा आइटिक। मतलब जो भी पोर्शन जो दीवार से बाहर की ओर निकला हुआ हो उस पोर्शन को बोला जाएगा आइटिक। आइटिक फ्लोर यहाँ बोला A B C D in the model is a square. यहाँ पे आइटिक फ्लोर का नाम रखा ए बी सी डी और वो की एक स्क्वायर के शेप का है। तो यहाँ पे अगर आप घर में देखिएगा तो यहाँ पे जो जैसे देखिए ये 4 पिलर हो जाएगा नीचे में और ऊपर से ये जो रूफ बना रखा है इस तरीके से, तो यही जैसे रूफ जो रहता है उसको थोड़ा सा बाहर की ओर निकाल दिया जाता है ताकि वर्षा वर्षा पड़े तो दीवार पे पानी ना गिरे। तो ये जो बाहर की ओर निकाल दिया इसी को बोला गया है आइटिक फ्लोर, ठीक है। तो एक हो जाएगा यहाँ पे ए बी उस साइड सी और यहाँ पे डी, उसी का यहाँ पे नाम लिखा है A B C and D. तो यहाँ से आप फिगर को ध्यान से देखिएगा, साथ ही साथ इमेजिन भी करिएगा। इसके बाद बोल रहा the beam that support the roof are the edges of a rectangular prism, यहाँ पे नाम दे रखा है। करा कि रूफ को जो बीम सपोर्ट कर रहा वो एक रेक्टेंगुलर प्रिज्म है। तो देखिए रूफ कौन है, यही वो ऊपर वाला पोर्शन है जो आपको ढलान दिख रहा है, चार त-, तरफ, एक दो, एक उधर होगा एक उस साइड होगा। तो ये चार तरफ जो ढलान दिख रहा है यही रूफ है। और इसको जो बीम सपोर्ट करा तो इसको बीम यहीं पे सपोर्ट करेगा, एक इस कोना पे, एक इस कोना पे, एक इस कोना पे, एक उस साइड रहेगा, चार बीम सपोर्ट करेगा। और वो एक रेक्टेंगुलर प्रिज्म बना रहा है, जैसे इस तरीके से इसको सपोर्ट करेगा, एक बीम हो गया, दो बीम हो गया, ये आगे दो गो और दो बीम उस तरफ भी रहेगा ना, तो वहीं चार बीम इसको सपोर्ट करा और इसका नाम लिख रखा है E F G H K L M N. यहाँ पे देखिए मॉडल में ई एफ जी एच, ये हो गया ऊपर वाला पोर्शन ई एफ और दो और रहेगा तो जी एच, जैसे मान लीजिए दो गो यहाँ पे है तो ई एफ जी एच और नीचे वाला है के एल एम एन। यहाँ पे देखिए के एल एम एन, तो नीचे वाला लेंथ लिख रखा है के एल एम एन। अगर यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा ई एफ जी एच और यहाँ पे के एल एम उस साइड रहेगा और एन उस साइड रहेगा। इस तरीके से आप इसको इमेजिन करिए तब आपको बेहतर ढंग से क्वेश्चन आएगा समझ में।
इसके बाद देखिए करा E is the middle of A T, E है जो ए टी का मिड पॉइंट है। यहाँ पे मॉडल में देखिए ए टी, ए टी ये वाला है और इसका मिड पॉइंट ई है। और यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप रूफ को अगर ध्यान से देखिएगा तो जैसे ए बी सी डी ये वाला था और टी यहाँ पे है, टी पॉइंट यहाँ पे है, और मान लीजिए यहाँ पे ए है, बी है और यहाँ पे डी होगा और उस साइड सी होगा, तभी ना ए बी सी डी। और ए बी सी डी है ये फ्लोर है, ये बीम के बारे में मत सोचिएगा कि बीम का लेंथ लिखें ऊपर वाला, बीम का लेंथ ऊपर में है ई एफ जी एच और ये फ्लोर है जो आगे की ओर निकला हुआ है। यहाँ पे देखिए ये बीम इस तरीके से खड़ा है अंदर में और ये जो ऊपर में फ्लोर बनाया तो ये दीवार है और इतना जो पोर्शन आपको दिख रहा है ई ए, ये आगे की ओर बाहर निकला हुआ है, ठीक है। इस तरीके से आप पहले इमेजिन करिए। और यहाँ पे आप यदि रूफ को देखिएगा तो एक रूफ हो जाएगा ए बी टी, ये इस साइड वाला, इसमें देखिए ए बी टी ये हो गया इस साइड वाला रूफ। इसके बाद है ए डी टी, तो ए डी टी होगा जो उस साइड वाला रूफ हो जाएगा। और इसके बाद है बी सी टी, तो बी सी टी इस साइड वाला रूफ हो जाएगा। और एक उस साइड भी ढलान रहेगा तो वो ढलान है डी सी टी, ये हो गया डी सी टी उस साइड वाला ढलान। तो यहाँ पे बोला था E is the middle of A T, E है जो ए टी के मिड पॉइंट है, तो यहाँ पे ए टी का मिड पॉइंट, यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो ए टी ये वाला है और इसका मिड पॉइंट ई है। इसके बाद बोला F is the mid point of B T, F है जो बी टी का मिड पॉइंट, तो बी टी यही वाला है ना, यहाँ पे मॉडल में देखिए तो बी टी ये वाला है और इसका मिड पॉइंट एफ है। अगर इसको मिला दीजिए तो यहाँ पे है ई और यहाँ पे है एफ, इस तरीके से। इसके बाद G is the middle point of C T, G है तो सी टी का मिड पॉइंट है, यहाँ पे देखिए जी सी टी, तो सी टी तो इसमें आपको दिखेगा ना क्योंकि सी टी उस तरफ रहेगा और सी टी का मिड पॉइंट है जी। और H is the mid point of D T, और एच है जो डी टी का मिड पॉइंट, तो डी टी जो पोर्शन होगा देखिए डी यहाँ पे है और टी को मिलेगा तो डी टी ये वाला हो जाएगा और इसका मिड पॉइंट दे रखा था एच, तो ये हो गया एच है डी टी का मिड पॉइंट। मतलब ये जो, ये जो रूफ है तो रूफ में चार कॉर्नर होगा, एक दो तीन और एक उस साइड, ये चारों कॉर्नर का मिड पॉइंट दे रखा है, एक का ई है, एक का एफ है, एक का जी होगा उस साइड वाला का, आई साइड वाला का एच है। इसके बाद पढ़िए करा all the edges of a pyramid in model have length twelve twelve metre. करा कि इस मॉडल में पिरामिड के सारे साइड का लेंथ है ट्वेल्व मीटर। तो पिरामिड कौन वाला है, यही जो ऊपर जो आपको फ्लोर दिख रहा है यही ना पिरामिड है, और इसके सारे साइड का लेंथ दे रखा है ट्वेल्व मीटर। तो इसका भी, इसका भी, इसका भी, ये नीचे वाला सारे का सभी का ट्वेल्व है। तो यहाँ पे मॉडल में भी देख लीजिए ये नीचे वाले सारे लेंथ ट्वेल्व हो जाएगा और ये वाला भी, ये वाला भी ट्वेल्व, ये वाला भी ट्वेल्व, इधर ये वाला, इधर ये वाला, ये चारों भी ट्वेल्व हो जाएगा, नीचे वाला भी चारों ट्वेल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन में देखिए कह रहा है what is the length of E F where E F is one of the horizontal edges of the block. कह रहा है कि ई एफ का लेंथ क्या होगा, और ई एफ है जो ये ब्लॉक का हॉरिजॉन्टल एजेस है। यहाँ पे देखिए ई एफ यही है ना, ये एक हॉरिजॉन्टल एजेस है इस ब्लॉक का। ब्लॉक कहने का मतलब यही फ्लोर का। तो जैसे इसको बाहर निकाल लीजिए जिसमें ई एफ आ रहा है, तो ये इस तरीके का है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऊपर में टी है और यहाँ पे बीच में ई है और यहाँ पे एफ है, और ई एफ और यहाँ पे है ए और बी, तो यहाँ पे आ जाएगा ए और यहाँ पे आ जाएगा बी, और इसको मिला दीजिए ई एफ को, और ये वाला लेंथ दे रखा है ट्वेल्व मीटर। इसके बाद देखिए, तो हमसे बोला था ई एफ का लेंथ। तो देखिए आप ट्रायंगल में पढ़ चुके हैं कि अगर किसी ट्रायंगल में, जैसे यहाँ पे देखिए, अगर कोई ट्रायंगल है ए बी सी और मान लीजिए ए बी का मिड पॉइंट है डी और ए सी का मिड पॉइंट है ई, तो अगर ए बी का मिड पॉइंट डी और ए सी का मिड पॉइंट ई हो, तो अगर इस दोनों पॉइंट को मिलाइएगा तो ये लाइन बी सी के पैरेलल होता है बाय मिड पॉइंट थ्योरम, और ये जो डी ई का लेंथ होता है वो बी सी के लेंथ के हाफ हो जाता है, यानी डी ई इक्वल टू हो जाता है बी सी बाई टू, मतलब बी सी जितना रहेगा उसका आधा ये हो जाएगा। जैसे मान लीजिए ये थर्टी है तो ये हो जाएगा फिफ्टीन। ये मिड पॉइंट थ्योरम में आप पढ़ चुके हैं। तो यहाँ भी तो वही चीज़ है ना, ई है जो ए टी का मिड पॉइंट है और एफ है जो बी टी का मिड पॉइंट है, तो यहाँ भी ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल हो जाएगा और इसका जो लेंथ होगा इसके लेंथ का हाफ हो जाएगा, तो ये है ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा सिक्स। तो यहाँ से देखिए ऑप्शन हो जाएगा सी।